Hello everyone, welcome back to my channel Kavish academy. In this video I will going to discuss BHU entrance exam MSc Zoology 2020 paper solution. So ये पार्ट 4 है एंड इस पार्ट 4 के अंदर हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर 61 से लेके 80 तक। सो स्टार्ट करते हैं। बाकी के पार्ट्स मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर दिए हैं, तो आप प्लेलिस्ट में जाके चेक कर लेना, अदरवाइज डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ से आप चेक कर सकते हो। Okay, before we starting this video please subscribe my channel. Now question number 61, a taxonomist observes scales as one of the morphological features to identify certain fish species. Uh, which one of the following option has a all correct combination? अब देखो ये जो क्वेश्चन है आपका पूछा गया है टाइप ऑफ स्केल्स है ना, जो स्केल्स वाला जो टॉपिक है वो बहुत काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड उसके एग्जाम्पल्स है ना वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है एंड उसका स्ट्रक्चर, क्योंकि स्ट्रक्चर के बेस पे भी क्वेश्चंस आ जाते हैं, लाइक कि कौन, ऐसा कौन सा स्ट्रक्चर जिसके ऊपर स्पाइक्स प्रेजेंट होते हैं या फिर लाइन कंटिन्यू लाइन प्रेजेंट होती है या फिर दोनों के बीच में स्पेस नहीं होता है, तो इस टाइप के क्वेश्चंस भी आपको मिल जाएंगे। तो ओवरऑल चीज़ ये है कि ये जो टॉपिक है आपको है ना, ये जो टाइप ऑफ स्केल वाला टॉपिक है वो आपको अच्छे से करना है। ओके, सो देखते हैं कि जो स्कॉलिडॉन है आपको पता है कि उसके अंदर जो स्केल होता है that is a placoid scale, placoid scale. Okay, and जो लेबियो है उसके पास जो स्केल होता है that is a cycloid scale and the Anabas के पास होता है ctenoid scale. So option number आपका होगा सेकंड करेक्ट। ये टॉपिक बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड उसके एग्जांपल्स अच्छे से देख लेना कि कौन से स्केल्स के कौन कौन से एग्जांपल है एंड उसका स्ट्रक्चर कैसे दिखता है। ओके, मैं देखूंगी इसके ऊपर सेपरेट वीडियो बनाने की ट्राई करूंगी। ओके, जैसे मुझे टाइम मिलता है तो मैं इसके ऊपर, अ, सेपरेट वीडियो बनाऊंगी या फिर आपका, आपके लिए मैं शॉर्ट नोट्स इसके लिए प्रोवाइड करवा दूंगी। ओके, तो अगर आप मुझे, अ, टेलीग्राम ग्रुप में या फिर, अ, इंस्टा आईडी पे आप जुड़ना चाहते हो तो मेरा, अ, आई, अ, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Okay, now question number 62, which type of primary sex determination mechanism is followed in human. तो आपको पता है कि जो ह्यूमन है, ह्यूमन के पास अगर फीमेल होगी तो एक्स एक्स होगा एंड मेल होगा तो एक्स वाई होगा। ओके, तो यहाँ पे एक्स तो कॉमन है, अगर एक्स की प्रेजेंस, एक्स की प्रेजेंस और एब्सेंस में तो हम देख नहीं सकते कि ये मेल है या फीमेल है, हमें कैसे पता चलेगा क्योंकि वाई की प्रेजेंस में। ओके, तो मीन्स आपका जो ऑप्शन होगा क्या होगा, presence and absence of Y chromosome determinate male और female sex. Okay, so option number आपका होगा फोर्थ करेक्ट। uh, जो X ratio determine the sex ratio ये ह्यूमन के अंदर नहीं होता है। Okay, presence of 1 and 2 X chromosome determine the sex को, ये भी नहीं होगा, है ना। सो ऑप्शन यहाँ पे जो मैन होगा आपका वाई क्रोमोसोम की प्रेजेंस और एब्सेंस की वजह से। सो ऑप्शन नंबर होगा आपका 4 correct. Now question number 63, black water fever is the special manifestation of malaria cause by. तो जो ब्लैक वाटर फीवर है, है ना, तो यहाँ पे इज़ द स्पेशल मैन, यहाँ पे क्या होता है कि black water fever is the complication of malaria. Malaria का एक स्टेज है जिसके अंदर क्या होता है कि जो रेड ब्लड सेल होती है वो क्या हो जाती है, बर्स्ट हो जाती है। बर्स्ट होने की वजह से, बर्स्ट होने की वजह से जिसके अंदर जो हीमोग्लोबिन है वो ब्लड वेसल्स के अंदर एंटर कर लेता है एंड फिर वो यूरिन, यूरिन के अंदर एंटर करेगा, यूरिन के थ्रू मीन्स करेगा। तो इस वजह से क्या होगा कि उस पर्सन की किडनी फेल होने के चांसेस बढ़ जाते हैं एंड उस पर्सन की डेथ हो जाती है। तो यहाँ पे रेड ब्लड सेल का बर्स्ट होना उसको हम बोलते हैं हीमोलाइसिस कंडीशन हो जाती है। ओके, तो, तो ये, ये जो होता है ये कौन से, कौन से, किस, कौन से मलेरिया के अंदर होता है, ये होता है कौन सा इस कॉज बाय, किसके थ्रू कॉज होता है, ये प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम है ना। सो ऑप्शन नंबर आपका होगा बी करेक्ट। तो ये जो मले जो मॉस्किटो वाला टॉपिक है, मॉस्किटो कितने टाइप्स के होते हैं, ओके, एंड कौन कौन सी डिजीज कॉज करते हैं एंड uh, तीनों मॉस्किटो के बीच में बेसिक uh, डिफरेंट क्या है, है ना। तो ये आपका जो मॉस्किटो वाला टॉपिक है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसका वेक्टर कौन सा होता है एंड ये किसको ट्रांसमिट करता है, ओके, तो और कौन कौन सी मीन्स बीमारी कॉज करता है, तो आपको सारा के सारा पता होना चाहिए। तो इसके बारे में आप डीप नॉलेज ले लेना। सो ऑप्शन नंबर आपका होगा second correct. Question number 64, which of the following glycolytic enzyme catalyse substrate level ATP synthesis. तो यहाँ पे आपको क्या बोला गया है, ऐसा कौन सा ग्लाइकोलाइटिक एंजाइम है कैटालाइज सबस्ट्रेट लेवल एटीपी सिंथेसिस, जिसमें एटीपी का सिंथेसिस सिंथेसाइजेशन होता है। अब देखो ग्लाइकोलाइसिस वाला जो टॉपिक है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड उसके ऊपर एक ना एक क्वेश्चन आपको मिल ही जाएगा, है ना। तो देखो आ, ये ग्लाइकोलाइसिस साइकिल है, ओके, ग्लूकोज से ग्लूकोज टूटता है इनटू द पायरुवेट, ओके, तो उसको हम बोलते हैं ये ग्लाइकोलाइसिस साइकिल है। तो यहाँ पे बहुत सारे एंजाइम लाइक फंक्शन करते हैं, ओके। तो यहाँ पे आपको क्या हेक्सोकाइनेज, ऑप्शन नंबर फर्स्ट में क्या दे रखा है, हेक्सोकाइनेज। अब देखो हेक्सोकाइनेज कहाँ पे ये रहा, ओके, हेक्सोकाइनेज क्या कर रहा है, ग्लूकोज को ब्रेक तोड़ रहा है into the glucose six phosphate, okay, glucose को ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में कन्वर्ट कर रहा है in the presence of ATP, in the presence of hexokinase enzyme, okay. तो इसमें क्या हो रहा है कि जो एटीपी है वो एडीपी में कन्वर्ट हो रही है, इसका मतलब क्या हुआ, एटीपी का ब्रेकडाउन हो रहा है। बट क्वेश्चन में क्या दे रखा है, एटीपी सिंथेसिस, तो यहाँ पे एटीपी का फॉर्मेशन तो हो नहीं रहा है, है ना, तो ये तो होगा नहीं। ऑप्शन नंबर सेकंड में क्या दे रखा है, लैक्टेट डिहाइड्रोजिनेज। ये जो एंजाइम होता है वो क्या करता है, जो पायरुवेट है, है ना, ये जो पायरुवेट है उसको कन्वर्ट करता है लैक्टिक एसिड में। तो पायरुवेट लैक्टिक एसिड में जब कन्वर्ट होता है in the presence of lactate dehydrogenase, और इसके अंदर आपका एनएडीएच यूज आता है, एटीपी का फॉर्मेशन नहीं होता है, okay. So option number B भी होगा नहीं। थर्ड आपका आता है, थर्ड आपका आता है पायरुवेट काइनेज, ओके, थर्ड आपका आता है पायरुवेट काइनेज। ये जो पायरुवेट काइनेज है, अब देखो कहाँ पे, पायरुवेट काइनेज आपका ये रहा, ओके। और यहाँ पे आपका क्या हो रहा है, फॉस्फोइनोल पायरुवेट है वो कन्वर्ट हो रहा है into the pyruvate in the in the presence of pyruvate kinase enzyme, okay. और यहाँ पे क्या हो रहा है, एडीपी एटीपी मीन्स एडीपी किसमें कन्वर्ट हो रही है, एटीपी, मीन्स यहाँ पे क्या हो रहा है, एटीपी का फॉर्मेशन हो रहा है, तो ये ऑप्शन हो सकता है, ओके। फिर थर्ड देखते हैं, ऑप्शन नंबर डी देखते हैं। ऑप्शन नंबर डी में क्या दे रखा, फॉस्फो फ्रक्टोकाइनेज। फॉस्फो फ्रक्टोकाइनेज कहाँ पे, ये रहा फॉस्फो फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेज, ओके। यहाँ पे क्या हो रहा है कि अब जो फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट है वो कन्वर्ट हो रहा है into the fructose one six phosphate. तो यहाँ पे वन सिक्स फॉस्फेट, तो यहाँ पे क्या हुआ, एटीपी का ब्रेकडाउन हुआ, ओके। उसका एक फॉस्फेट यहाँ पे लाके फ्रक्टोज के ऊपर बाइंड हो गया ना, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, एटीपी एटीपी, तो यहाँ पे एटीपी का ब्रेकडाउन हो रहा है। तो ओवरऑल चीज़ क्या हुई, हेक्सोकाइनेज में एटीपी का ब्रेकडाउन हो रहा है, यहाँ पे भी एटीपी का ब्रेकडाउन हो रहा है, यहाँ पे एनएडीएच एनएडीपी में कन्वर्ट हो रही है। बट जो पायरुवेट काइनेज है उसके अंदर आपका एटीपी का फॉर्मेशन हो रहा है, है ना, एटीपी का फॉर्मेशन हो रहा है, इसलिए आपका जो करेक्ट आंसर है that is the option number C. Now ये जो ग्लाइकोलाइसिस वाला जो साइकिल है आपको अच्छे से देखना है, इसके ऊपर आपको एक ना एक क्वेश्चंस मिल ही जाएगा। कभी क्या पूछते हैं, कभी किसी एंजाइम के बारे में पूछते हैं, तो कभी एटीपी कितनी फॉर्मेशन हुई, या फिर आपको ये भी पूछ लिया जाता है जब ग्लूकोज ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में कन्वर्ट होता है तो कौन सा एंजाइम यूज होता है, लीवर के अंदर कौन सा होता है, नॉर्मल बॉडी फंक्शन के अंदर कौन सा होता है। तो वो सारी चीज़ें आपको अच्छे से थोड़ा डीप नॉलेज लेना, ओके। कोई भी बायोकेमिस्ट्री की बुक उठाना, उसके अंदर आपको ग्लाइकोलाइसिस वाला मिल जाएगा, ओके। बाकी आपको क्या करना है कि जितने भी बायोकेमिकल साइकिल है लाइक ग्लूकोनियोजेनेसिस, ग्लूकोलाइसिस, ग्लूकोनाइसिस है ना, जितने भी बायोकेमिकल साइकिल्स हैं उसका बेसिक फंक्शन आपको पता होना चाहिए। बेसिक फंक्शन मीन्स ये जो साइकिल है, जैसे ग्लूकोज में ग्लूकोज का ब्रेकडाउन हो रहा है तो ऐसे ऐसे अलग अलग साइकिल्स होते हैं, उसके अंदर क्या क्या चीज़ें हो रही है तो वो आपको पता होना चाहिए। एंड जो क्रेब्स साइकिल है उसका भी थोड़ा डीप नॉलेज ले लेना, क्रेब्स साइकिल एंड ग्लाइकोलाइसिस, इन दोनों के बारे में थोड़ा अच्छा सा डीप नॉलेज ले लेना, ओके। सो ऑप्शन नंबर आपका होगा third correct. Question number 65, iodine 131 emits mainly. 31 है वो कौन सी रेज को एमिट करता है? तो ये क्या है, ये एक रेडियो आइसोटोप है, ओके। इसके बारे में काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं, आप ध्यान रखना। जो भी मीन्स बायोलॉजिकल मीन्स अपने बायो के अंदर जो भी रेडियो एक्टिव कंपाउंड जो यूज़ करते हैं ना, लाइक uh, किसी ट्रीटमेंट के अंदर या फिर किस uh, तो वो रेडियो एक्टिव आइसोटोप आपको अच्छे से लर्न हो जाने चाहिए, ओके। उनकी कभी कभी हाफ लाइफ पूछ लिया जाता है या फिर ये पूछ लिया जाता है कि ये कहाँ पर यूज़ आता है, तो ध्यान रखना है जो आयोडीन 131 है वो एक रेडियो रेडियो आइसोटोप है, ओके। एंड ये beta particle, beta rays, beta particle and the weak gamma rays दोनों एमिट करता है, ओके। तो यहाँ पे आपका मेनली पूछा गया है, इसलिए आपका जो आंसर आएगा that is the beta rays, okay. But यहाँ पे वीक गामा रेज भी निकलती है, बट मेनली आपको पूछा गया है आयोडीन 131 के लिए, तो वो आपका होगा beta rays. Option number B होगा आपका करेक्ट। कहीं कभी कभी आपको ये भी पूछा जाता है कि इसकी लाइफ साइकिल क्या है ना, हाफ लाइफ क्या है, तो हाफ लाइफ ध्यान रखना एट डेज होती है। एंड ये भी पूछ लिया जाता है कि कहाँ पे यूज़ आता है, तो ध्यान रखना hyper it use to treat hypothyroidism and the some thyroid cancer. So option number आपका होगा B correct. Now question number 66, energy energy refer to. तो यहाँ पे ये जो वर्ड है, ये जो वर्ड है इसका मीन, जो एनर्जी है इसका मीन्स होता है the condition in which the body fail to react to an antigen. Means बाहर से कोई एंटीजन आ रहा है बट हमारी बॉडी तो भी उसकी अगेंस्ट रिएक्ट नहीं कर पा रही है ना, तो ये जो कंडीशन होती है उसको हम बोलते हैं एनर्जी। तो यहाँ पे इस टाइप का ऑप्शन कहाँ दे रखा है, माइटोकॉन्ड्रियल डिसफंक्शन, यहाँ पे कोई एंटीजन के बारे में नहीं दे रखा है। दूसरा क्या है आपका अनरिस्पेक्ट अनरिस्पॉन्सिव अनरिस्पॉन्सिवनेस टू एंटीजन, तो ये आपका होता है करेक्ट आंसर, क्योंकि अनरिस्पॉन्स है ना कि रिस्पॉन्स नहीं दे पा रहा है एंटीजन के अगेंस्ट, तो वो होती है उस कंडीशन को बोलते हैं हम एनर्जी। सो ऑप्शन नंबर आपका होगा B correct. Now question number 67, biological species concept given emphasis mainly on. अब देखो बायोलॉजिकल स्पीसीज कंसेप्ट, तो आपको पता है कि मेयर ने ये कंसेप्ट दिया था एंड ये वाला टॉपिक भी बहुत काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आ, कभी पूछ लिया जाता है मॉर्फोलॉजिकल स्पीसीज कंसेप्ट क्या होता है, कभी रिप्रोडक्टिव स्पीसीज कंसेप्ट, कभी जियोग्राफिकल जियोग्राफिकल आइसोलेशन, तो ये आपका एलोपैथिक स्पीशिएशन के बारे में पूछा गया। ओके, एंड फिर आपको पूछ लिया जाता है कि फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप क्या होता है वगैरह। ये सारे चारों जो ऑप्शन है वो सारे आपका इंपॉर्टेंट है। जो स्पीसीज कंसेप्ट वाला जो टॉपिक है वो आप अच्छे से देख लेना, ओके, उसके बारे में एक ना एक क्वेश्चन आपको मिल ही जाएगा। तो बायोलॉजिकल स्पीसीज कंसेप्ट है जो कि दिया था मेयर ने, एंड वही है कि बायोलॉजिकल स्पीसीज कंसेप्ट रिप्रोडक्शन के उस ऊपर दिया था ना, रिप्रोडक्टिव रिलेशनशिप के ऊपर दिया था। सो ऑप्शन नंबर आपका होगा B correct. Morphological species concept ये आपका लाइक सिबलिंग स्पीसीज है ना, सिबलिंग स्पीसीज आपको पता है कि मीन्स मीन्स मॉर्फोलॉजिकल तो आइडेंटिकल है बट रिप्रोडक्टिवली आइसोलेट है, उसको हम बोलते हैं सिबलिंग स्पीसीज। इसके बारे में भी काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो ये जो टॉपिक है आप अच्छे से देख लेना, इसके ऊपर आपको एक दो क्वेश्चंस मिल ही जाएंगे। सो ऑप्शन नंबर आपका होगा सेकंड करेक्ट। एंड ये क्वेश्चन बहुत बार आ चुका है ना, रिपीटेटिव है। Question number 68 again repetitive question है, which one of the following correct structure of the five prime cap of mRNA. जब uh, जो एमआरएनए है साइटोप्लाज्म से जब न्यूक्लियस के अंदर एंटर करता है तो उसके अंदर बहुत सारे मॉडिफिकेशन होते हैं ना, तो जो फाइव प्राइम कैपिंग होती है ना, तो यहाँ पे आपका फाइव प्राइम कैपिंग के बारे में पूछा गया है। तो देखो मान लो ये एमआरएनए है ना, एमआरएनए का जो फाइव प्राइम साइड है ये न्यूक्लियोटाइड, लास्ट न्यूक्लियोटाइड, उसके लास्ट में क्या थ्री फॉस्फेट ऐड होंगे। ओके, तो एक चीज़ ध्यान रखना, ये जो थ्री फॉस्फेट है अब यहाँ पे आके कोई कैप लगेगी, उसको हमने बोला है five prime capping, five prime के ऊपर कैप लगना। अभी कैसे होता है, कैसे क्या चीज़ होती है वो देखते हैं।
तो यहाँ पे जो पहला फॉस्फेट है उसको हम बोलते हैं अल्फ़ा, ध्यान रखना अल्फ़ा, दूसरा फॉस्फेट उसको बोलते हैं हम बीटा, एंड तीसरा फॉस्फेट उसको बोलते हैं हम गामा है। ओके, तो पहला, दूसरा एंड तीसरा, okay, first second and third, alpha beta and gamma. तो यहाँ पे जो एमआरएनए का जो फर्स्ट एमआरएनए का जो फर्स्ट ये वाला लास्ट वाला है वो रिमूव होगा, मीन्स का मतलब क्या हुआ, कौन सा फॉस्फेट रिमूव हो रहा है आपका गामा, गामा वाला। ओके, तो ये रिमूव हो गया। रिमूव होने के बाद यहाँ किसकी प्रेजेंस में, in the presence of RNA triphosphatase. Okay, तो ये चीज़ ध्यान रखना, पूछा जाता है। फिर आपका क्या होगा कि एक फॉस्फेट रिमूव हो गया, अब उसके बदले में दूसरा फॉस्फेट आएगा, वो कहाँ से आएगा, ग्वानिन, जो ग्वानिन है वो आपने एक फॉस्फेट लेके आएगा, एक न्यूक्लियोटाइड ऐड हुआ यहाँ पे, देखो ये रहा ग्वानिन, एक न्यूक्लियोटाइड है एंड इसके पास एक फॉस्फेट, इसके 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 पास भी जीटीपी के पास थ्री फॉस्फेट होते हैं, तो यहाँ पे थ्री फॉस्फेट थे, तो यहाँ पे कोई रिएक्शन नहीं है, इसकी दो फॉस्फेट तो रिमूव हो गए एंड एक फॉस्फेट यहाँ पे रहता है और ये एक फॉस्फेट आके यहाँ पे बाइंड हो जाता है। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसके पास कौन सा वाला फॉस्फेट है, ये इसका फर्स्ट है ना, इसका मतलब ये वाला अल्फा है एंड इसका कौन सा फॉस्फेट है, अल्फा बीटा, गामा तो रिमूव हो गया, तो ये हम यह बोल सकते हैं कि अल्फा बीटा एंड अल्फा। तो ये चीज़ ध्यान रखना, बहुत एंट्रेंस एग्जाम में पूछा जाता है कि जो ग्वानिन है उसका कौन सा फॉस्फेट ऐड होता है, वो अल्फा फॉस्फेट, एंड जो न्यूक्लियोटाइड वाला कौन सा फॉस्फेट ऐड होता है वो होता है आपका अल्फा एंड बीटा। रिमूव कौन सा होता है, गामा वाला रिमूव होता है, तो ये चीज़ ध्यान रखना। उसके बाद उसके बाद जो जो ग्वानिन है उसके जो सेवन सेवन वाली जो साइट है ना, सेवन पोजीशन पे मिथाइल ग्रुप ऐड होता है, इसलिए हम बोलते हैं एम सेवन। ओके, तो ये इस टाइप का प्रोसेस होता है। तो इस न्यूक्लियोटाइड का ये फाइव प्राइम ऐड है, इसका भी ये वाला फाइव प्राइम एंड है, तो दोनों के फाइव प्राइम एंड है, इसका मतलब क्या हुआ, तो five to five prime capping हुई। ओके, इसलिए हम बोलते हैं कि जो जी एम जी जी के ऊपर लाइक ग्वानिन है उसके ऊपर फाइव सेवन पोजीशन पे मिथाइल ग्रुप ऐड है, इसलिए हम जी एम बोला गया। फिर फाइव प्राइम से ये फाइव प्राइम से दोनों के बीच में बॉन्ड है ना, इसलिए हम बोलते हैं G M five prime to five prime M R N A. Okay, so option number आपका होगा C correct. Question number sixty sixty nine, a fifty eight old woman goes to a physician because uh, she ha she is having difficulty in uh, threading needle. तो कोई fifty eight year old woman है, वो मीन्स मीन्स जो सुई के अंदर अपना वो धागा होता है वो डाल नहीं पा रही है ना, तो after a thorough physical examine examination she is diagnosis with presbyopia. फिर उसने डॉक्टर को दिखाया एंड उसको पता चला कि उसको क्या है, क्या प्रॉब्लम है, प्रेसबायोपिया डिजीज़ है। Okay, her condition is cause by which of the following. तो आपको पता है कि जो ओल्ड एज वाले जो पर्सन होते हैं, देखो आई जो आई डिफेक्ट है वो आप अच्छे से देखना, लाइक हाइपरमाइट्रोपिया क्या होता है, हाइपोमाइट्रोपिया क्या होता है ना, एंड, uh, बहुत सारी, बहुत सारी डिजीज़ होती है, वो सबके बारे में आप अच्छा सा नॉलेज ले लेना। तो यहाँ पे आपको ओल्ड एज की जो डिजीज़ होती है इसके अंदर क्या होता है कि पेरिस बायोपिया मीन्स दूर की नज़र एंड पास की दोनों की वीक हो जाती है। क्यों होती है? क्योंकि जो सिलेरी मसल्स होती है जो लेंस को पकड़ के रखती है वो थोड़ा वीक हो जाता है। वीक होने की वजह से जो लेंस की जो फ्लेक्सिबिलिटी है वो लॉस हो जाती है। इसका मतलब क्या हुआ, लेंस की फ्लेक्सिबिलिटी लॉस होना, इसका मतलब ये जो लेंस है वो कैसा हो जाएगा, स्टफनिंग हो जाएगा ना, तो इसलिए हम बोलते हैं stiffening of the lens. So option number आपका होगा सी करेक्ट। एंड, uh, इस डिफेक्ट को लाइक, uh, सही करने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, हम, uh, पेशेंट को दिया जाता है using bifocal lens, lens. Okay, so option number आपका होगा third correct. Now question number 70, Cushing syndrome is due to hyper secretion of. ये क्वेश्चन भी अगेन रिपीटेटिव है, जितने भी सिंड्रोम्स हैं वो सारा का सारा आप अच्छे से लर्न करना। ओके, जितने भी लाइक जितने भी लाइक टर्नर सिंड्रोम्स क्या कहता है, क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम क्या बोलता है ना, कि किसके अंदर एक्स क्रोमोसोम एक्स्ट्रा होता है या फिर रिमूव होता है, या फिर किसकी वजह से क्या, जो हार्मोन वाला टॉपिक है, हाइपर सिक्रेशन से क्या होता है, कौन सी डिजीज़ होती है, है ना, हाइपो सिक्रेशन से कौन सी डिजीज़ होती है, तो वो एक बार आप अच्छे से कोई चार्ट बना लेना। ओके, इसके ऊपर आपको एक दो क्वेश्चन तो मिल ही जाएंगे हार्मोन्स के ऊपर एंड सिंड्रोम्स के ऊपर, इन दोनों के बारे में आपको अच्छे से लर्न करना है। तो जो ये जो सिंड्रोम है ये होता है hyper secretion of adrenal cortex. Option number आपका होगा third correct. Now question number 71, which one of the following is most commonly used cryoprotectant. अब देखो कायरोप्रोटेक्टेंट क्या होता है ना, तो ये एक लाइक एक सब्सटेंस है जो कि कोई बायोलॉजिकल टिश्यू है, है ना। मान लो ये टिश्यू है, इसको हमें लो टेम्परेचर के अंदर रखना है। अगर लो टेम्परेचर के अंदर इस टिश्यू को रखूँगी तो क्या होगा, इसका लाइक, अ, इसके अंदर आइस क्रिस्टल बनने लग जाएंगे, है ना। तो हमें क्या करना है, इस, अ, बायोलॉजिकल टिश्यू को लो टेम्परेचर में किस, अ, लाइक आइस बनाने से प्रिवेंट करना है ना, आइस फॉर्मेशन से प्रिवेंट करना है। तो इसके, उसको क्या करेंगे हम कि कोई केमिकल यूज़ करेंगे, तो उस केमिकल को हम बोलते हैं कायरोप्रोटेक्टेंट। ओके, तो वो अलग-अलग टाइप्स के होते हैं। ये जो आपके एग्जाम्पल दे रखे हैं ना, glycerol, sorbitol, proline, अ, डाईमिथाइल, अ, स-, अ, सल्फो-, सल्फॉक्साइड, ये के सब के सब आपके कायरोप्रोटेक्टेंट है। बट यहाँ पे आपको क्या दे रखा है क्वेश्चन में, मोस्ट कॉमनली, है ना, मोस्ट कॉमनली आपका होगा option number D, that is the dimethyl sulpha, uh, sulphoxide. Now question number 72, bubonic plague is evolve. तो यहाँ इन्वॉल्व, तो यहाँ पे आपको, अ, ये जो प्लेग है, इस प्लेग के अंदर आपको पता है कि जो प्लेग है वो रेट के थ्रू है ना, इंसेक्ट कौन सा फ्ली होती है उसके थ्रू, एंड कौन सा वायरस कॉज करता है, सॉरी सॉरी बैक्टीरिया है ना, दैट इज़ यर्सिनिया पेस्टिस। तो यहाँ पे आपका uh, ये जो बुबोनिक प्लेग है ये uh, किसके थ्रू, बैक्टीरिया के थ्रू कॉज होता है। ओके, तो बैक्टीरिया आपका होगा ये रहा बैक्टीरिया। फिर आपका क्या दे रखा है, ये इंसेक्ट जो small animals like rat, okay, तो रैट के थ्रू होगा, बैट तो होगा नहीं, रैट होगा, तो ये रहा ऑप्शन नंबर बी में रैट। फिर आपका दे रखा है सी में, यहाँ पे क्या दे रखा है इंसेक्ट। इंसेक्ट कौन सा होगा, जो रेड फ्लाई है, रेड फ्ली है, दैट इज द जीनोप्सिला जियोप्सिस। ओके, तो इसके थ्रू लाइक ये इसका वेक्टर है। ओके, इसके वेक्टर दो हो सक दो है, एक तो है फ्ली, एक है आपका small animal that is a rat. Okay, तो इसके थ्रू ये स्प्रेड आउट होती है एंड एंड uh, इसका जो ये जो है वो बैक्टीरिया है जो उसको कॉज करती है। ओके, प्लेग कॉज करती है, तो ये चीज़ आप ध्यान रखना। तो अलग अलग डिजीज़ है, बहुत सारे जितनी भी डिजीज़ है like bacterial disease, specially plasmodium disease है ना, एंड जितनी भी डिजीज़ है इसके वेक्टर कौन से हैं, ओके, एंड uh, उसके कौन कौन से एनिमल्स है जो उसकी हेल्प करे ट्रांसमिट करने के लिए, एंड ये वायरस है, बैक्टीरिया है, क्या है, तो उसके बारे में पता होना चाहिए। साथ ही साथ जो एनिमल लाइक ये जो रेड फ्ली है ना, इसका साइंटिफिक नेम भी आपको पता होना चाहिए। कभी कभी इसका साइंटिफिक नेम पूछ लिया जाता है, इसका साइंटिफिक नेम है आपका जीनोप्सिला चियोप्सिस। ओके, तो ये भी आपको पूछ लिया जाता है, तो ये भी आप लर्न कर लेना। ओके, सो ऑप्शन नंबर आपका होगा बी करेक्ट। सीसी फ्लाई के बारे में काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है, उसके साइंटिफिक नेम पूछे जाते हैं, कौन सी उसकी स्टैंड होती है, अलग अलग टाइप की स्टैंड होती है ना, अफ्रीकन अलग होती है, तो ये चीज़ ध्यान रखना। तो आपको क्या करना है कि जितनी भी डिजीज़ है उसका एक एक चार्ट बना लेना कि कौन सी डिजीज़ क्या कॉज कर रही है एंड इसके वेक्टर क्या है एंड उसके सिम्टम्स क्या है। ओके, सो ऑप्शन नंबर आपका होगा सेकंड करेक्ट। Now question number 73, faucet aerator is useful in reducing loss of. तो कुछ नहीं है, सिंपल सा जो टैप वाटर होता है उसके आगे हम ऐसे इस टाइप का लगाते हैं ना। अब देखो अगर यहाँ से अगर पानी गिरेगा तो क्या होगा, वाटर लॉस मीन्स बहुत सारा होगा है ना, मोर होगा। बट अगर इसके आगे हम इस टाइप का लगा लेते हैं, इससे क्या होगा, वाटर लॉस क्या होगा, कम होगा। तो ओवरऑल चीज़ क्या है, ये क्या कर रहा है, reduce loss of water. So option number आपका होगा A correct. Now question number 74, the strength of the selection express as uh, as the coefficient of selection as if the uh, contribution of favor uh, favor genotype is taken to be 1, the contribution of the genotype selected against will be. तो यहाँ पे आपको सिलेक्शन कोएफिशिएंट के बारे में पूछा गया है ना, तो कुछ नहीं है, सिंपल सा आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए, फॉर्मूले यहाँ दे रखे हैं। तो W is equal to 1 minus S, okay, W is the relative fitness and S is the selective coefficient. तो ये इसको इधर लेके जाओ या फिर इसको इधर लेके जाओ, फॉर्मूला इस टाइप का बन जाएगा ना, वन माइनस डब्ल्यू या फिर वन माइनस एस। तो देखो वन माइनस एस कहाँ दे रखा, ऑप्शन नंबर सी के अंदर है ना, सो ऑप्शन नंबर सी होगा आपका करेक्ट।
Now question number 75, eusocial organization is found in all, uh, species, okay, found in all species. तो यहाँ पे आपको you social, uh, ऑर्गेनाइ-, you social animals के इंसेक्ट्स के बारे में पूछा गया है। तो देखो, अ, अलग-अलग टाइप के सोशल ऑर्गेनिजम्स होते हैं, like you social, सब सोशल, है ना, तो इन सबके एग्जाम्पल्स आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पे क्या बोला गया, ऑल स्पीसीज। तो देखो आंट एंड टर्माइट की जितनी भी स्पीसीज है सब के सब you social, अ, शो करती है, ओके। मीन्स सबका लाइक फंक्शन डिफरेंशिएट है कि ये ये फंक्शन करेगा, ये ये फंक्शन करेगा, ओके। तो यहाँ पे उसकी सारी स्पीसीज में ऐसा होता है, बट टाइम, अ, जो वास्प है उसकी कुछ स्पीसीज में होता है इसलिए होगा नहीं, है ना, बीटल्स की कुछ स्पीसीज में होता है ये होगा नहीं, तो, अ, एफिड्स की भी कुछ स्पीसीज में। तो ओवरऑल चीज़ ये आपका जो आंसर है ऑल स्पीसीज पूछा गया, तो एंट एंड टर्माइट्स की जितनी भी स्पीसीज है सबके अंदर ये शो होता है। सो ऑप्शन नंबर आपका होगा first correct. Now, question number 76, torsion is the characterized features of the larval development of which of the following, uh, molluscals class? तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, जितनी भी, जितनी भी क्लास एंड ऑर्डर्स होते हैं इनकी जो भी फंक्शन है स्पेसिफिक कैरेक्टर है ना, आपको पता है कि जो गैस्ट्रोपोड है वो टोरिज्म की वजह से उसका लाइक डिफेंसिएट है ना, जो मॉडल टैक्स, अ, जो गैस्ट्रोपोड्स है। टोरिज्म का मतलब होता है कुछ नहीं, 180 डिग्री लाइक, अ, ये 180 डिग्री तक रोटेट कर सकता है ना, तो मीन्स इस टाइप का। तो यहाँ पे जो आंसर है आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट है। कुछ नहीं करना है, सिंपल से सबके ऊपर ऊपर से लाइक, अ, होता है ना स्पेसिफिक कैरेक्टर, लाइक इंग्लैंड किसके अंदर प्रेजेंट है, वो वाला ऑर्गन किसके अंदर प्रेजेंट है, ये ऑर्गन क्या सेंस करता है, इसका फंक्शन क्या है। तो जितनी भी आपका फाइलम है, जितनी भी आपकी क्लास है, उसकी जो ऊपर ऊपर के function like main main function उसके जो ऑर्गेनिजम्स हैं, ओके, वो उसके स्पेसिफिक कैरेक्टर वो आप अच्छे से लर्न करना, क्योंकि स्पेसिफिक कैरेक्टर के ऊपर ही आपके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ओके। सो ऑप्शन नंबर आपका होगा seven, uh, gastropods is correct, okay. Question number 77, normal splitting of the second heart sound into two component, component is increased during the inspiration because, तो ये होता है due to the opening of the pulmonic valve is delay, okay. So option number आपका होगा 3 करेक्ट। जो हार्ट वाला जो टॉपिक है उसके बारे में थोड़ा सा डीप नॉलेज लेना, गाइडेंस से पढ़ लेना आप, है ना। हार्ट वाला जो टॉपिक है तो उसके बारे में आप थोड़ा डीप नॉलेज लेना, ओके। तो यहाँ पे आपका जो आंसर है that is option number third. Now question number 78, again बहुत सिंपल एंड इजी क्वेश्चन है। The psi and phi bond is regular features of, ये जो पहले तो ये जो नाम है इसको लर्न कैसे करते हैं, ये त्रिशूल है मीन्स साई, ओके, तो ऐसा बोल सकते हैं साई बाबा मीन्स आप त्रिशूल से साई ऐसे लर्न कर लो ना, तो दूसरा आपको पता चल जाएगा ये क्या है फाई है, ओके, और ये आपका होता है ओमेगा। अब देखो ये जो बॉन्ड्स होते हैं ये आपका जो, अ, अमीनो एसिड्स होते हैं उनके अंदर होता है ना, ये अमीनो एसिड का डायग्राम है, अमीनो एसिड स्ट्रक्चर है। तो आपको पता है कि क्या होता है एन एच टू, अ, सी एच, फिर यहाँ पे कोई आर ग्रुप होता है एंड सी ओ एच, ऐसा होता है, ओके। तो यहाँ पे आपका फिर एक दूसरा अमीनो एसिड यहाँ पे आके बाइंड हो जाएगा। तो देखो यहाँ पे जो एन स्टार्टिंग मीन्स जो उसका खुद का एन है एंड खुद के सी के बीच में, एन एन सी के बीच में जो बॉन्ड होता है that is the phi bond. Okay, C N C के बीच में सी सी मीन्स साई, तो ऐसे लर्न कर लेना सी सी साई। ओके, तो सी सी के बीच में आपका साई बॉन्ड होता है, तो ऐसे कंफ्यूज मत होना। तो ये फाई एंड साई बॉन्ड तो आपका एक अमीनो एसिड के बीच में। अब देखो जब दूसरा अमीनो एसिड, ये एक अमीनो एसिड, ओके, देखो N H two C H R फिर सी ओ एच, ओके, फिर इसका ओ एच रिमूव हो जाता है, वाटर रिमूव होता है, एंड ये रहा अमीनो एसिड। इन दोनों के बीच में जो बॉन्ड होता है that is the omega. Okay, तो ये चीज़ ध्यान रखना, तो कंफ्यूज मत होना। यहाँ पे सी एन के बीच में बॉन्ड है, यहाँ पे एन सी के बीच में कुछ नहीं है। ओमेगा मीन्स दो डिफरेंट अमीनो एसिड के बीच में बॉन्ड है and within the with in the amino acid, तो ये आपका होगा फाइव। तो ये चीज़ ध्यान रखना। तो ये क्या है आपका अमीनो एसिड है, है ना। अमीनो एसिड क्या होता है, पॉलीपेप्टाइड है। ओके, डिफरेंट बहुत सारे अमीनो एसिड मिलके एक पॉलीपेप्टाइड का फॉर्मेशन करता है। सो ऑप्शन नंबर आपका होगा बी करेक्ट। एंड ये जो डायग्राम है साई एंड फाई बॉन्ड जो डिस्क्राइब किया था रामाचंद्र प्लॉट के अंदर, तो जो रामाचंद्र प्लॉट है वो अच्छे से देख लेना कि किसके अंदर क्या चीज़ है, उसका थोड़ा डीप नॉलेज ले लेना। एंड ये जो टॉपिक है आपको बायोकेम पाथ फाइंडर के अंदर जो बायोकेमिस्ट्री वाला टॉपिक, सॉरी बायोकेमिस्ट्री है, उसके अंदर रामाचंद्र प्लॉट आपको मिल जाएगा यूनिट फर्स्ट के अंदर। ओके, सो ऑप्शन नंबर आपका होगा सेकंड करेक्ट। जो बायोकेमिस्ट्री के अंदर जो टॉपिक्स है लाइक बायोकेमिकल साइकिल्स हुआ, रामाचंद्रन प्लॉट हुआ, डीएनए का जो स्ट्रक्चर होता है लाइक ए जेड है ना, A B Z and means और क्या, और विटामिन्स होता है, कौन कौन से को फैक्टर में यूज़ आता है, तो इस टाइप की जो टॉपिक्स आप अच्छे से पाथ फाइंडर से देख लेना, सफिशेंट है, या फिर कोई भी बायोकेमिस्ट्री की बुक। ओके, पाथ फाइंडर इसलिए बोला गया है क्योंकि पाथ फाइंडर एंट्रेंस एग्जाम के लिए बुक है ना, तो उसके उतने ही इंपॉर्टेंट पॉइंट ले रखे जो आपके एंट्रेंस एग्जाम में काम करते हैं। तो अगर आपके पास इसका पीडीएफ नहीं है तो आप मुझे टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पे आपको इसका जो पीडीएफ है, बुक्स की पीडीएफ आपको मिल जाएंगे। Okay, now question number 79, which of the following behaviour component can be placed in the category of agonistic uh, behavior pattern? तो जो ह्यूमन बिहेवियर वाला जो टॉप, ह्यूमन सॉरी ह्यूमन क्या एनिमल बिहेवियर वाला जो पार्ट है वो आप अच्छे से देखना। एनिमल बिहेवियर को आप ऊपर ऊपर से टॉपिक्स लाइक जो जो दो दो लाइंस आप अच्छे से देख लेना, उसके अंदर एग्जांपल्स क्या क्या होते हैं वो देख लेना, क्योंकि एनिमल बिहेवियर के अंदर आपको अप्रॉक्स 4 से 5 क्वेश्चंस मिल ही जाएंगे। ओके, तो एनिमल बिहेवियर वाला जो टॉपिक है इसके अंदर आपको मीन्स 4 टू 5 क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आपको क्वेश्चन में क्या दे रखा है, एंगोस्टिक बिहेवियर पैटर्न। ओके, तो देखो इस बिहेवियर का मीन्स क्या होता है, जब दो सेम स्पीसीज दो सेम स्पीसीज आपस में फाइट करती है, क्या होता है, दो सेम स्पीसीज आपस में फाइट करती है, या तो वो खाने के लिए कर सकती है या फिर मीटिंग पार्टनर के लिए कर सकती है ना। जब दो सेम स्पीसीज लाइक डॉग है तो डॉग की स्पीसीज, काऊ है तो काऊ के साथ फाइट हो रही है। ओके, जब दो सेम स्पीसीज के पास पास में इंटर स्पेसिफिक कॉम्पिटिशन, ओके, दो सेम स्पीसीज के बीच में कंपटीशन हो रहा है तो उसको हम बोलते हैं इंट्रा स्पेसिफिक कंपटीशन। और उसी के अंदर आपका आता है एंगोस्टिक बिहेवियर पैटर्न, मीन्स दोनों आपस में फाइट कर रही है। तो ये किसके बीच में होता है? ये होता है दो सेम स्पीसीज के बीच में। तो देखो ऑप्शन में ऐसे ही एलिमिनेट कर दो, डॉग एंड माउस होगा नहीं, डॉग एंड माउस होगा नहीं, एंड आउल एंड स्पेरो होगा नहीं, ना, डिफरेंट स्पीसीज है। Dog and dog same species है, इसलिए आपका करेक्ट आंसर होगा that is option number C. Okay, इन दोनों के बीच में फाइट हो रही है, means dog running away from the threat, कि डॉग ये भाग रहा है, क्यों भाग रहा है? श्योर से बात दोनों के बीच में या तो उसको मारेगा तभी वो रन हो रहा है, है ना। तो, तो यहाँ पे आपका जो आंसर है that is option number C. Now question number 80, between between fertilization and the first cleavage, first cleavage and fertilization के टाइम बीच में actin filament pull the cytoplasm of the frog egg toward the point of sperm entry. इस प्रोसेस इज कॉल्ड, इसको हम बोलते हैं कॉर्टिकल, कॉर्टिकल रोटेशन, है ना। सो ऑप्शन नंबर आपका होगा B correct, option number second. Okay, cortical rotation. ये जो टॉपिक है आपका फर्टिलाइजेशन वाला, ये बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, स्पेशली आपको ह्यूमन एंड सी अर्चिन का जो फर्टिलाइजेशन वाला जो टॉपिक है वो आप अच्छे से देख लेना। इसके अंदर गैमेटोजेनेसिस देख लेना, ओजेनेसिस देख लेना, क्लीवेज पैटर्न देख लेना, गैस्ट्रुलेशन देख लेना, है ना। इसके ऊपर ये जो डेवलपमेंट बायोलॉजी के ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है। कौन कौन से? फर्टिलाइजेशन, ओजेनेसिस, गैमेटोजेनेसिस, क्लीवेज वाला टॉपिक है ना, और गैस्ट्रुलेशन। ये इस टॉपिक को अच्छे से बहुत डीप नॉलेज ले लेना। ओके, गैस्ट्रुलेशन में इवोल्यूशन क्या होता है, है ना, वो चीज़ क्या होती है, एन्वोल्यूशन क्या होता है, वो कैसे कौन सी लेयर किसके ऊपर जाती है, तो इस टाइप के क्वेश्चंस आपको पूछे जाते हैं। एंड जो क्लीवेज वाला पोर्शन है, क्लीवेज में आपको ये पूछा जाता है कि टाइप ऑफ क्लीवेज, है ना, कि रोटेशनल क्लीवेज है तो इसके अंदर आपका एग्जाम्पल कौन सा है। स्पेशली आपके एग्जाम्पल्स के ऊपर काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस, एक क्वेश्चन तो मिल ही जाता है। तो ये आपको जो डेवलपमेंटल बायोलॉजी है उसके अंदर से ये टॉपिक को आपको अच्छे से प्रिपेयर करना है। ओके, सो इस क्वेश्चन के अंदर हमने टोटल 80 क्वेश्चंस को डिस्कस किए। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के अंदर, उसके अंदर हम नेक्स्ट 20 क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। ओके, सो अगर आपको मेरा मेरी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना एंड कमेंट करके ज़रूर बताना। ओके, और उसके रिगार्डिंग आपको और क्या चीज़ें प्रोवाइड करानी है वो चीज़ भी आप मुझे कमेंट में बोल सकते हो, तो वो मैं आपको प्रोवाइड करा दूँगी। और साथ ही साथ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते जाना। ओके, जितने ज़्यादा क्वेश्चंस प्रैक्टिस करोगे उतनी ज़्यादा आपकी प्रिपरेशन अच्छी हो जाएगी। एंड uh, आपको अगर आपको कोई भी बुक्स की रिक्वायरमेंट है, uh, मेरे पास uh, जो टेलीग्राम ग्रुप है वहाँ पे आपको बुक्स मिल जाएगी, लाइक पाथ पाथ फाइंडर हुआ, जो भी स्टैंडर्ड बुक्स है सबका लिंक्स मिल जाएगा, तो वहाँ पे आप वहाँ से जाके आप डाउनलोड्स कर सकते हो। ओके, तो अगर आप मुझे टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन करना चाहते हो तो एट वो भी kavish academy मेरा टेलीग्राम ग्रुप है, एंड इंस्टाग्राम इंस्टाग्राम है वो भी आपका uh, kavish academy है। ओके, तो वहाँ से आप मुझे फॉलो कर सकते हो। So thank you so much for watching my video. Bye bye, take care.